हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसमें आज हम पढ़ेंगे current affairs के वार्षिकांक को, जो कि जनवरी 2023 से 1 दिसंबर 2023 के current affairs को कंप्लीट करेगा। मतलब पूरा एक साल का current affairs कंप्लीट करेगा। इस मैगजीन के अंतर्गत हम जानेंगे पहले नंबर पर तो इसमें पार्ट फर्स्ट को कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से जिस तरीके से ये पार्ट हमारा फर्स्ट रहेगा उसी तरीके से पार्ट सेकंड भी आएगा और पार्ट थर्ड भी होगा। मतलब इस पूरी मैगजीन को शुरू से अंत तक तीन पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे। जिसमें पहले पार्ट के अंतर्गत टॉपिक को जान लेते हैं, फिर सेकंड पार्ट के अंतर्गत क्या टॉपिक होंगे और थर्ड पार्ट के अंतर्गत हम इस मैगजीन के जो मॉक क्वेश्चन होंगे उनको सॉल्व करेंगे। चलिए तो सबसे पहले तो देखते हैं कि इस मैगजीन में जो कि जनवरी 2023 से 1 दिसंबर 2023 के current affairs को कंप्लीट करती है, उसके मुख्य आकर्षण के बिंदुओं को देख लेते हैं, जिसमें दिया गया है कि चौवनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के बारे में, मिस यूनिवर्स 2023, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023, केंद्रीय बजट 2023-24, आर्थिक समीक्षा 2022-23, विभिन्न सूचकांक एवं रिपोर्ट, केंद्र एवं राज्य सरकार की योजनाएं, सैन्य अभ्यास 2022-23, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी 2022-23, सम्मेलन एवं समारोह 2022-23 के संदर्भ में इसके मुख्य आकर्षण के प्रमुख बिंदु हैं। अब आता है कि आज की क्लास के अंतर्गत हम कौन-कौन से टॉपिक पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि इनके टॉपिक को कि ये कंटेंट दिया गया है, जिसके अंतर्गत आज हम टॉपिक को कवर करेंगे, मतलब पार्ट फर्स्ट में कवर करेंगे कि कौन क्या कहाँ ये वर्तमान में देखेंगे। नवीनतम केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बारे में देखेंगे, राज्यों की राजधानी, राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री के बारे में, तो चौथा भारत के उच्च न्यायालय के बारे में, वह विश्व के देश कौन कहाँ क्या किस तरीके से हैं इनके बारे में, भारत एवं विश्व में प्रथम जो कि 2021-22 के संदर्भ में, वर्ष 2022-23 में हुए प्रमुख समझौते के बारे में, इसके बाद प्रमुख मोबाइल ऐप एवं पोर्टल जो कि 2022-23 के उनके बारे में, ब्रांड एम्बेसडर के बारे में, संयुक्त सैन्य अभ्यास, नवगठित जांच समितियां एवं आयोग, अंतर्राष्ट्रीय संगठन एक दृष्टि में देखेंगे। प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो कि बाईस तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस के रहेंगे, प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन जो 2022-23 के हैं, वर्ष 2021-22 के प्रमुख ऑपरेशन। फिर इसके साथ ही देखेंगे भारत सरकार के, भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट के बारे में, भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट के बारे में जानेंगे, आर्थिक समीक्षा के बारे में जानेंगे, तो केंद्रीय बजट के बारे में पढ़ेंगे, केंद्र सरकार की योजनाएं, राज्य सरकार की योजनाएं, आर्थिक परिदृश्य, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, रक्षा एवं प्रतिरक्षा, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 के बारे में, पुरस्कार पदक सम्मान के बारे में, खेल परिदृश्य के बारे में पढ़ेंगे। नवीनतम लेख को, नवीनतम पुस्तकें एवं लेखक के बारे में पढ़ेंगे, महत्वपूर्ण दिवस के बारे में, महत्वपूर्ण दिवस एवं उनकी विषय थीम के बारे में, महत्वपूर्ण सम्मेलन एवं समारोह के बारे में, नवीनतम शब्द संक्षेप के बारे में और समसामयिकी विविध के बारे में पढ़ेंगे। मतलब इस मैगजीन के जो टोटल थर्टी फाइव टॉपिक हैं, उनको पार्ट फ़र्स्ट में कंप्लीट करेंगे। जो थर्टी सिक्स मतलब प्रश्नोत्तर संग्रह जो वन लाइनर उसमें फैक्ट दिए गए होते हैं जो बीच में, उनको पार्ट सेकंड में कवर अप करेंगे और पार्ट थर्ड में वस्तुनिष्ठ करंट अफेयर को कवर करेंगे, जो कि 812 क्वेश्चन होंगे, उनको हम सॉल्व करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जिस टॉपिक के अंतर्गत हम 35 टॉपिक को कवर करना है, जिसके अंतर्गत सबसे पहले आज का हमारा जो टॉपिक आता है वह कौन सा है? करंट अफेयर में करंट कौन, कहाँ, क्या? मतलब आप वो सबसे पहले आप देखेंगे, क्योंकि इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले तो देखते हैं संवैधानिक पदाधिकारी के बारे में। संवैधानिक पदाधिकारी में सबसे प्रमुख आते हैं राष्ट्रपति, जो कि राष्ट्रपति कौन है प्रेजेंट में? द्रौपदी मुर्मू, और यह पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं। फिर आते हैं उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के कौन से हैं? जगदीप धनखड़, जो कि चौदहवें राष्ट्रपति हैं। और प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र, श्री नरेंद्र मोदी, जो कि इसके पंद्रहवें राष्ट्रपति आते हैं। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो है वह पंद्रहवीं, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ चौदहवें और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी पंद्रहवें राष्ट्रपति प्रधानमंत्री आते हैं। अब आता है न्यायिक प्रमुख के बारे में पढ़ते हैं। तो न्यायिक प्रमुख के बारे में पढ़े कि मुख्य न्यायाधीश जो कि सर्वोच्च न्यायालय के हैं वह कौन से हैं? D Y Chandrachud. D Y Chandrachud जो कि पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं। फिर आते हैं महान्यायवादी, जिसे अटॉर्नी जनरल ऑफ़ इंडिया कहा जाता है, वह कौन है? Attorney general of India R Venkataraman Venkataramani, यह सोलहवें हैं। फिर आते हैं सॉलिसिटर जनरल ऑफ़ इंडिया, जो कि तुषार मेहता है। फिर आते हैं राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष, वह कौन है? न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव। तो ये इसके अब ये न्यायिक प्रमुख है। अब आते हैं संसदीय प्रमुख के बारे में जानते हैं। संसदीय प्रमुख के बारे में जाने कि इसके सभापति राज्यसभा के कौन है? जगदीप धनखड़। उपसभापति राज्यसभा के हरिवंश नारायण सिंह, महासचिव राज्यसभा के प्रमोद चंद्र मोदी, नेता विपक्ष का पद रिक्त है, नेता सत्ता पक्ष राज्यसभा में पीयूष गोयल, अध्यक्ष लोकसभा के सत्रहवीं लोकसभा के ओम बिरला जो कि सत्रहवें हैं, नेता विपक्ष के लोकसभा में अधीर रंजन चौधरी और जो महासचिव है वह लोकसभा में उत्पल उत्पल कुमार सिंह हैं। तो ये प्रमुख है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट निर्वाचन आयोग के बारे में जानते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो कौन है? राजीव कुमार, जो कि पच्चीसवें हैं। फिर आते हैं चुनाव आयुक्त, जिसमें अरुण गोयल, अनूप चंद्र पांडे इसके सदस्य हैं और उपचुनाव आयुक्त में अजय भादु, आर के गुप्ता, उमेश सिन्हा और सुदीप जैन इसके प्रमुख प्रमुख उपचुनाव आयुक्त हैं। अब आते हैं हमारे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में, कैग के बारे में। कैग कौन है वर्तमान में? गिरीश चंद्र मुर्मू, जो कि चौदहवें हैं। और महालेखा नियंत्रक, महानियंत्रक कौन आते हैं? सीजीए, यह आते हैं एस एस दुबे, जो कि अट्ठाईसवें हैं। अब आता है हमारे नेक्स्ट, सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, वायुसेना अध्यक्ष बी आर चौधरी जो कि सत्ताईसवें हैं, नौसेना अध्यक्ष आर हरि कुमार पच्चीसवें हैं, थल सेना अध्यक्ष मनोज पांडे हैं जो कि उनतीसवें हैं। अब आते हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान हैं और महानिदेशक सैन्य अभियान के लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार कटियार हैं। अब आते हैं सचिव एवं सलाहकार के बारे में। कैबिनेट सचिव कौन है? राजीव गौबा, जो कि कैबिनेट सचिव हैं। सलाहकार प्रधानमंत्री के अमित खरे, तरुण कपूर, प्रधान सचिव प्रधानमंत्री के पी के मिश्रा, रक्षा वित्त सचिव गार्गी कौल, विदेश मंत्री विनय मोहन क्वात्रा। अब आते हैं गृह सचिव के बारे में, जो कि अजय कुमार भल्ला है। वित्त सचिव वित्त सचिव टीवी स्वामीनाथ सोमनाथन, रक्षा सचिव जो है गिरिधर अरमाने, राजस्व सचिव संजय मल्होत्रा, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के अजीत डोभाल, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पंकज कुमार मिश्र, मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन और प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार भारत सरकार के अजय कुमार सूद हैं। तो अजय कुमार सूद कौन है? प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार भारत सरकार के। अब आता है गुप्तचर एवं जाँच संगठनों के प्रमुख के बारे में आता है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है प्रेजेंट में? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, जो कि उन्नीसवें हैं। Praveen Kumar Srivastava central vigilance commissioner है। इसके निर्देश केंद्रीय जाँच ब्यूरो सीबीआई के निर्देशक प्रवीण सूद हैं। मुख्य सूचना आयुक्त के जो निर्देशक हैं हीरालाल सामरिया। फिर आते हैं मुख्य सूचना आयुक्त के अध्यक्ष कौन है? हीरालाल सामरिया। फिर आते हैं निर्देशक इंटेलिजेंस ब्यूरो के तपन कुमार डेका। प्रमुख रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के या रॉ के अध्यक्ष कौन है? रवि सिन्हा। फिर आते हैं महानिदेशक राष्ट्रीय जाँच एजेंसी के दिनकर गुप्ता, प्रभारी प्रवर्तन निर्देशालय के राहुल नवीन और महानिदेशक नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सत्य सत्यनारायण प्रधान आते हैं। अब आते हैं हमारे अर्धसैनिक बलों के प्रमुख के बारे में, जिसमें अर्धसैनिक बलों के प्रमुख में आते हैं सशस्त्र सीमा बल के प्रमुख हैं रश्मि शुक्ला, सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक हैं नितिन अग्रवाल, सीमा सुरक्षा बल के कौन है? नितिन अग्रवाल। और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के एस एल थाउसेन, महानिदेशक जो कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के शीलवर्धन सिंह, राष्ट्रीय एनएसजी के एनएसजी के प्रमुख हैं एम ए गणपति ने विशेष सुरक्षा समूह के प्रमुख हैं अरुण कुमार सिन्हा, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल के अनीस दयाल सिंह और राष्ट्रीय क्रेडिट कोर के गुरबीर गुरबीर पाल, जो कि चौंतीसवें हैं। भारतीय तटरक्षक बल के आते हैं राकेश पाल, जो कि पच्चीसवें हैं। अब आता है महानिदेशक राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के प्रतिक्रिया बल के अतुल कारवार, करवाल। रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक मनोज यादव हैं। कौन है? मनोज यादव। असम राइफल्स के प्रमुख हैं प्रदीप चंद्रन नायर और महानिदेशक होमगार्ड हैं एस बी के सिंह। अब आता है प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष एवं सचिव के बारे में। सबसे पहले आता है आपका नीति आयोग। नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह प्रधानमंत्री हैं, नरेंद्र मोदी हैं। उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी हैं और CEO B B R Subrahmanyam हैं। तो इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इनके जो अध्यक्ष या सीईओ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इनके अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी और इसके सीईओ बीबीआर सुब्रमण्यम है। इसके संघ लोक सेवाओं के अध्यक्ष जो है मनोज सोनी है। बाईसवें विधि आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह ऋतुराज अवस्थी हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष जो कि नौवीं है रेखा शर्मा। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्ष जो है वह हंसराज गंगाराम अहीर हैं। अध्यक्ष कर्मचारी चयन आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह एस कुमार हैं, एस किशोर है। सातवें वेतन आयोग के जो अध्यक्ष हैं अशोक कुमार माथुर हैं। फिर आते हैं अध्यक्ष लोकपाल कौन है? लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? प्रदीप कुमार मोहंती। पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह एन के सिंह हैं। फिर आते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जिसके अध्यक्ष रवनीत कौर है। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हर्ष चौहान है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला है और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष अरुण कुमार मिश्रा, जो कि आठवें हैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो हैं और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष सरदार इकबाल सिंह लालपुरा है। ये प्रमुख है, आयोग के अध्यक्ष एवं सचिव हैं। अब आता है हमारा, अब आता है भारतीय बोर्ड या समिति प्राधिकरण एवं इसके अध्यक्ष के बारे में। इनके अध्यक्ष के बारे में जानते हैं कि रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष है वह जय वर्मा सिन्हा है और सेबी के जो अध्यक्ष है वह माधवीपुरी बुच है और केंद्रीय फ़िल्म प्रमाण बोर्ड के जो महानिदेशक या सीईओ है रविंद्र भाकर है। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के जो अध्यक्ष है जुल्फिकार हसन है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वह नितिन गुप्ता हैं और केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वह संजय कुमार अग्रवाल हैं। अब इनके प्रमुख प्रमुख देख लेते हैं, जैसे सीईओ जो है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण या यूआईडीएआई के जो सीईओ है, वह अमित अग्रवाल हैं। ट्राई के जो अध्यक्ष हैं वह पी डी वाघेला हैं और इसके लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष हैं अधीर रंजन चौधरी, प्राकलन समिति के अध्यक्ष गिरीश बापटा हैं। फिर आता है कि महारत्न कंपनियों के प्रमुख के बारे में देखते हैं तो जिसमें सबसे पहले तो हम भेल के जो प्रमुख हैं उनके बारे में जान लेते हैं। भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड के जो प्रमुख हैं कोप्पू सदाशिव मूर्ति आते हैं। फिर आता है इसके बाद कि इन ऑयल इंडिया लिमिटेड के जो निर्देशक हैं वह रंजीत रथ हैं। अब आता है हमारे नेक्स्ट प्रमुख सार्वजनिक उपक्रम के बारे में, जो इसके है प्रबंध निर्देशक के तौर पे। बीएसएनएल के जो निर्देशक हैं वह पी के पुरवार हैं। फिर आता है इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है कि महानगर टेलीफोन इंडिया लिमिटेड के सुनील कुमार हैं। इसी तरीके से ये प्रमुख है, इसके अध्यक्ष आते हैं। अब आता है शिक्षण एवं अकादमिक संस्थानों के प्रमुख के बारे में। इसमें शिक्षण यूजीसी के अध्यक्ष के बारे में जाने तो यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? एम जगदीश कुमार। इसमें इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के जो कुलपति हैं वह प्रोफेसर नागेश्वर राव हैं और दिल्ली के कुलपति कौन है? योगेश सिंह हैं। और जेएनयू के जो कुलपति हैं वह शांति श्री धूलीपुड़ी पंडित हैं। अब आते हैं इसके बाद की राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद या एनसीईआरटी के जो महानिदेशक हैं वह दिनेश प्रसाद सकलानी आते हैं और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के जो प्रमुख मतलब अध्यक्ष हैं निधि छिब्बर हैं। अब आता है प्रेस एवं मीडिया के प्रमुख के बारे में। प्रेस एवं मीडिया के प्रमुख के बारे में देखें तो इसमें जो प्रसार भारती बोर्ड के प्रमुख हैं उनका पद रिक्त है और इसके सीईओ जो है वह गौरव द्विवेदी हैं। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के जो प्रमुख हैं वह परेश रावल हैं और अध्यक्ष भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष आर माधवन हैं और आकाशवाणी के महानिदेशक doctor Vasudha Gupta, press trust of India के जो अध्यक्ष है K N Shanta Kumar, United News of India के जो प्रमुख हैं वह Sagar Mukhopadhyay, Indian news paper society के जो महानिदेशक हैं मतलब अध्यक्ष हैं राकेश शर्मा हैं। अब आता है वैज्ञानिक एवं अनुसंधान संगठनों के प्रमुख के बारे में, जिसमें अध्यक्ष के इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमीनाथ सोमनाथ जो कि दसवें हैं और परमाणु ऊर्जा विभाग के जो अध्यक्ष हैं वह ए के मोहंती हैं। फिर आता है इसके बाद आते हैं नेक्स्ट खेल एवं संगठनों के प्रमुख के बारे में। खेल संगठनों के प्रमुख के बारे में जानें कि इसमें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के जो प्रमुख हैं वह ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से न्यूजीलैंड से हैं। फिर आता है कि प्रथम स्वतंत्र महिला निर्देशक आईसीसी की इंदिरा नूरी हैं। फिर आता है इसके बाद हम और देखें कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड मतलब बीसीसीआई के जो अध्यक्ष है रोजर बिन्नी जो कि छत्तीसवीं हैं और मुख्य कोच भारतीय महिला क्रिकेट टीम की अमोल मजूमदार इसके मुख्य कोच हैं। फिर इसके नेक्स्ट में आते हैं हॉकी इंडिया के जो अध्यक्ष कौन है? दिलीप टर्की। और इसके बाद आता है पहली महिला जो कि अध्यक्ष बनी है भारतीय ओलंपिक संघ की पीटी उषा। फिर आता है इसके बाद हिमंत बिस्वा सरमा भारतीय बैडमिंटन संघ के प्रमुख बने हैं और पैरालंपिक समिति की जो अध्यक्ष बनी है वह दीपा मलिक बनी है। अब आते हैं प्रमुख बीमा संस्थान के प्रमुख के बारे में। बीमा संस्थान के प्रमुख में इरडा के जो प्रमुख हैं भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के जो प्रमुख हैं देवाशीष पांडा हैं और कर्मचारी राज्य चयन राज्य बीमा निगम के जो अध्यक्ष रहे हैं मतलब प्रमुख रहे हैं राजेंद्र कुमार। फिर आते हैं नेक्स्ट एमडी और सीईओ जो कि एसबीआई लाइफ के अमित झिंगरन है। अब आते हैं नेक्स्ट आर्थिक वाणिज्यिक संस्थानों या संगठनों के प्रमुख के बारे में। इसके अंतर्गत देखते हैं कि फिक्की के जो महासचिव हैं वह शैलेश पाठक हैं। फिर आते हैं फिक्की के जो अध्यक्ष हैं वह अनीश शाह हैं और एसोचैम के जो अध्यक्ष हैं वह अजय सिंह हैं। और फिर आता है भारतीय उद्योग परिसंघ के जो अध्यक्ष हैं वह आर दिनेश हैं। फिर आता है इसके बाद बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के प्रमुख जो हैं सीईओ है सुंदर राममूर्ति आते हैं। अब आता है बैंक के प्रमुख अधिकारियों के बारे में जानते हैं। बैंक के प्रमुख अधिकारियों के बारे में, जिसमें सबसे पहले केंद्रीय बैंक के बारे में जानते हैं। केंद्रीय बैंक मतलब गवर्नर, आरबीआई के गवर्नर। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, जो कि पच्चीसवें हैं, और उप गवर्नर और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के Swaminathan Janakiraman, T Ravi Shankar, M Rajeshwar Rao, Michael Debabrata Patra इसके प्रमुख हैं, उप गवर्नर हैं। और मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन है आरबीआई का? सुधा बालकृष्णन इसके मुख्य वित्तीय अधिकारी हैं। अब आते हैं हमारे सार्वजनिक बैंक। सार्वजनिक बैंक में भारतीय स्टेट बैंक, जिसके अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा। भारतीय स्टेट बैंक के सीएफओ के कामेश्वर राव कोदावंती हैं और भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निर्देशक विनय एम तोनसी अश्विनी हैं। अब आता है बैंक ऑफ बड़ौदा के जो मुख्य हैं वह देवदत्त चंद हैं और बैंक ऑफ इंडिया के रजनीश कर्नाटक इनके आते हैं। अब आता है कि यूको बैंक के बारे में। यूको बैंक के बारे में देखते हैं कि इसके जो प्रमुख हैं वह अश्विनी कुमार हैं। अब आता है एक नोट के संदर्भ में जानते हैं कि इसमें दिया गया है कि 30 अगस्त 2019 को 30 अगस्त 2019 को दस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का चार बड़े क्षेत्र के बैंकों से विलय के बाद वर्तमान में भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या 12 हो गई है। इलाहाबाद बैंक का विलय इंडियन बैंक, आंध्रा बैंक का विलय Union Bank of India, Oriented Bank of Commerce और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय पंजाब नेशनल बैंक में और सिंडिकेट बैंक का विलय केनरा बैंक में, विजया बैंक और देना बैंक का विलय बैंक ऑफ बड़ौदा में कर दिया गया है।
तो इसमें क्या बताया गया है कि दस सार्वजनिक जो बैंक थे, उनको चार बड़े बैंकों में विलय कर दिया गया, जिनके बाद बैंकों की जो कुल सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या कितनी हो गई है? बारह हो गई है, जो कि प्रेजेंट में बारह है। फिर आता है कि इलाहाबाद बैंक का जो विलय है, वह इंडियन बैंक में किया गया है। आंध्रा बैंक का विलय यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया में किया गया। ओरिएंटेड बैंक ऑफ़ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ़ इंडिया का विलय पंजाब नेशनल बैंक में किया गया। सिंडिकेट बैंक का विलय केनरा बैंक में किया गया। विजया बैंक और देना बैंक का विलय बैंक ऑफ़ बड़ौदा में कर दिया गया है। तो वर्तमान में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या कितनी हो गई है? बारह। अब आता है हमारा निजी क्षेत्र के बैंकों एवं वित्तीय प्रमुख के बारे में जाने। तो कोटक महिंद्रा के जो प्रमुख हैं वह अशोक वासवानी हैं। फिर इसके आगे देख लेते हैं कि M D B S bank के जो प्रमुख हैं वह रजत वर्मा है। फिर आते हैं सीईओ एवं अध्यक्ष पेटीएम के भावेश गुप्ता है। पेटीएम के अध्यक्ष कौन है? भावेश गुप्ता। फिर आता है इसके बाद जो कर्नाटक बैंक है उसके सीईओ श्री कृष्णन हरिहर शर्मा है। अब आता है इसके संदर्भ में कि 1 अप्रैल 2015 को R N G Vysya bank का विलय कोटक महिंद्रा बैंक में हो गया था और हाल ही में लक्ष्मी विलास बैंक का विलय सिंगापुर के डीबीएस बैंक की भारतीय शाखा में किया गया है। अब आते हैं प्रमुख रक्षा उपकरण के बारे में। रक्षा उपकरण के बारे में जानें। रक्षा उपकरण में देखते हैं सबसे पहले तो उपकरण और यह किस देश ने विकसित किया और यह क्या है इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले आता है हमारा हेलिना। हेलिना क्या है? यह भारत में विकसित किया गया है। हेलिना को भारत में विकसित किया गया है और यह टैंक रोधी मिसाइल है। तो हेलिना एक टैंक रोधी मिसाइल है जिसे भारत में विकसित किया गया। फिर आता है चिनूक। यह एक अमेरिकी कंपनी बोइंग है जो कि एक हेलीकॉप्टर है। फिर आता है बराक एट, जिसे डीआरडीओ और इजराइल के द्वारा विकसित किया गया है। यह सरफेस टू एयर मिसाइल है। फिर आता है आईएनएस बेला जो कि फ्रांस के द्वारा विकसित किया गया है और यह स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। फिर आता है राफेल जो कि फ्रांस का है और इसके यही एक लड़ाकू विमान है। फिर आता है एस फोर हंड्रेड जिसे रूस के द्वारा विकसित किया गया है और यह एक डिफेंस, एयर डिफेंस सिस्टम में है। अब आता है हमारा नेक्स्ट पिनाक के बारे में, जो कि भारत का पहला स्वदेशी रॉकेट है। फिर इसके बाद आता है आईएनएस कलवरी, जो कि स्वदेश निर्मित है और स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। फिर आता है अपाचे। अपाचे जो कि अमेरिका का है और यह एक लड़ाकू हेलीकॉप्टर है। अब पढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों एवं संगठनों के प्रमुख के बारे में।
अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को पढ़ने के पहले सबसे पहले तो हम संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव को जानते हैं। इसके जो महासचिव हैं वह एंटोनियो गुटेरेस है, जो कि पुर्तगाल से हैं। इनके उप महासचिव हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के अमीना जे मोहम्मद, जो कि नाइजीरिया से हैं। और इसके सतहत्तरवें या अठहत्तरवें सत्र के सतहत्तरवें या अठहत्तरवें सत्र की संयुक्त महासभा में क्रमशः साबा कोरोसी कोरोसी हंगरी और डेनिस फ्रांसिस त्रिनायत एवं टोबैगो से संबंधित हैं। अब आते हैं संयुक्त राष्ट्र के विशिष्ट अभिकरण में, जिसमें चौदहवें जो कि विश्व बैंक या आईबीआरडी के जो अध्यक्ष बने हुए हैं, चौदहवें अध्यक्ष अजय बंगा, जो कि भारतीय अमेरिकी हैं। और इसके गुड नेम के जो अध्यक्ष हैं वह इल्हाम अलीयेव हैं। फिर इसके बाद आते हैं आईएमएफ की जो प्रबंध निर्देशक हैं वह क्रिस्टलीना जॉर्जिएवा है, जो कि बुल्गारिया से हैं। डब्ल्यूटीओ के जो डब्ल्यूटीओ के जो अध्यक्ष हैं, महानिदेशक हैं नागोजी ओकोंजो इवेला हैं। अंकटाड के जो महासचिव हैं वह रेबेका ग्रिस ग्रिस्पेन हैं, जो कि कोस्टारिका से हैं। फिर आता है यूनेस्को के महानिदेशक आंद्रे अजोले, जो कि फ्रांस से हैं। खाद्य एवं कृषि संगठन के प्रमुख हैं महानिदेशक क्यू डोंगे हुए, जो कि चीन से संबंधित हैं। अब आता है कि डब्ल्यू एच ओ के प्रमुख टेड्रोस अधानोम है, है। फिर आता है महासचिव दक्षेस के इसाला रुबिन बीराकुन है, जो कि श्रीलंका से हैं। अब आते हैं हमारे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय संगठन के बारे में, जिसमें सबसे पहले तो जानते हैं राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ के बारे में। इसके जो महासचिव हैं वह पैट्रिशिया स्कॉटलैंड हैं, जो कि डोमिनिका से हैं। फिर आते हैं इसके आगे देखते हैं, आगे आते हैं कौन कि न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसके अध्यक्ष कौन है, न्यू डेवलपमेंट के डिल्मा रोसिफ, इसके ब्राजील से संबंधित है और ये इसके अध्यक्ष हैं। फिर आता है प्रमुख राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह प्रमुख हैं वोल्कर तुर्क, जो कि ऑस्ट्रिया से है। फिर इसके बाद आते हैं नेक्स्ट में अब पढ़ते हैं चर्चित राष्ट्रीय महिलाओं के बारे में। चर्चित राष्ट्रीय महिलाओं में सबसे पहली आती है दीपिका मिश्रा, जो कि वीरता पदक प्राप्त पहली भारतीय वायुसेना अधिकारी हैं। दूसरी आती है गीता राणा, जो कि लद्दाख में सेना की पहली महिला अफसर हैं। लॉस नायक मंजू, लॉन्स नायक मंजू, जो कि भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर है। अलका मित्तल, जो कि ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष है। पीटी उषा पहली महिला अध्यक्ष भारतीय ओलंपिक संघ की हैं। फिर आती है मेघना अहलावत, जो कि पहली महिला अध्यक्ष भारतीय टेबल टेनिस की हैं। फिर आता है नल्ला थम्बी कलाई सेबी, जो कि सी एस आर की पहली महिला निर्देशक हैं। अभिलाषा बराक, जो कि भारतीय सेना की पहली महिला कॉम्बैक्ट एविएटर हैं। फिर आता है माधवी पुरी बुच, जो कि सेबी की पहली महिला अध्यक्ष है। फिर आता है धृति बनर्जी, जो कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निर्देशक है। सोमा मंडल, जो कि पहली सोमा मंडल, जो कि पहली महिला चेयरमैन है सेल की। आयशा अजीज, जो कि भारत की सबसे युवा महिला पायलट है। फिर आता है शिरीषा बांदला। शिरीषा बांदला, जो कि भारतीय अंतरिक्ष की जाने वाली मूल की दूसरी महिला बन गई हैं। फिर आता है सृष्टि गोस्वामी। सृष्टि गोस्वामी, जो कि एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनी हुई थी उत्तराखंड राज्य की। अब आता है शांति श्री धूलीपुड़ी पंडित के बारे में, जो कि जेएनयू की पहली महिला कुलपति हैं। पूजा देवी, जो कि जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस चालक है। भावना कांत भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट है। एम वीरालक्ष्मी एम वीरालक्ष्मी भारत की पहली महिला एंबुलेंस ड्राइवर है। शिवांगी सिंह भारत की पहली महिला फाइटर पायलट है। ज्योति शर्मा भारतीय सेना की पहली महिला जज है और शिवांगी जोशी नौसेना की पहली महिला पायलट है। फिर आती हैं चंद्राणी मुर्मू, जो कि सबसे युवा सांसद हैं। इंद्रू मल्होत्रा, जो कि सुप्रीम कोर्ट की में जज बनी पहली महिला वकील है। हिना जायसवाल, जो कि वायुसेना की पहली महिला फ़्लाइट इंजीनियर हैं। तो यह चर्चित राष्ट्रीय महिला है जो कि प्रथम है। अब आती हैं चर्चित अंतर्राष्ट्रीय महिलाओं के बारे में। इसके अंतर्गत पहली महिला महिला आती है सेलेस्टे सेलो के बारे में, जो कि विश्व मौसम संगठन की पहली महिला सचिव है। फिर आती है मैनुअल रोका बोटे, जो कि इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री है। डीना बोलुआर्ट, जो कि पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। पहली महिला राष्ट्रपति और पहली महिला से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? Dina Boluarte. Giorgia Meloni Italy की पहली महिला प्रधानमंत्री है। रियाना बर्नावी संयुक्त अरब अमीरात की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं। फिर आती है सना रामचंद्र गुलबानी, जो कि पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला असिस्टेंट कमिश्नर है। फिर आता है आयशा मलक, जो कि पाकिस्तान की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश है। फिर आता है नताशा फिर्क मुसर, जो कि स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। फिर आता है गीता गोपीनाथ, जो कि आईएमएफ की पहली उप प्रबंधक निर्देशक है। फिर आता है मैग मैगडेलना एंडरसन। मैगडेलना एंडरसन, जो कि स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री है। नागोजी ओंकोजो इवेला, जो कि डब्ल्यूटीओ की पहली महिला निर्देशक है। लॉरेन हवर्ड, जो कि ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर है। प्रियंका राधाकृष्णन न्यूजीलैंड की पहली महिला भारतीय मूल की मंत्री है। मनीषा रोपेटा, जो कि पहली हिंदू महिला पुलिस अधिकारी, जो कि पाकिस्तान की है। नौरा अल मतरूसी यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं। सामिया सुलूह हसन, जो कि तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। तो ये प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय महिला है जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन हाल ही में पहली महिला प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति नियुक्त की गई हैं। अब आता है, अब हम जानते पढ़ते हैं विभिन्न देशों के भारतीय राजदूत एवं उच्चायुक्त के बारे में। इसके संदर्भ में पढ़ते हैं और इसके साथ साथ इनकी राजधानी को भी देखते हैं।
इसमें देश आता है मोजाम्बिक। मोजाम्बिक की राजधानी क्या है? मापुतो, जिसके जो उच्चायुक्त हैं वह रॉबर्ट सेट किटांग हैं। फिर आता है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है, इसके जो राजदूत हैं सौरभ कुमार। एंटीगुआ बारबुडा की जो राजधानी है सेंट जॉन। इथियोपिया की राजधानी अदिस अबाबा, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे, इटली की राजधानी रोम है। फिर आता है लेसोतो साम्राज्य की जो राजधानी है मासेरो है। कोस्टारिका की राजधानी सेंट जोस, मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर है। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोटे है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और इसके जो राजदूत हैं वह गोपाल बागले हैं। कांगो की राजधानी किंशासा है और इसके राजदूत मदन लाल रैगर है। गुआना की राजधानी जॉर्ज टाउन है। फिर आता है जमैका। जमैका की राजधानी किंगस्टन है और फिर आता है लिंकटेस्टीन की रियासत की राजधानी बाटूज है। फिर आता है त्रिनिदाद एवं टोबैगो की राजधानी पोर्ट ऑफ स्पेन है और इसके राजदूत प्रदीप सिंह पुरोहित है। फिर आता है बोलीविया की राजधानी लापेज है। निकारागुआ की राजधानी मानागुआ है। बुर्किना फासो की राजधानी ओगाडोगू है। सीरिया की राजधानी दमिश्क है और दक्षिण अफ्रीका की राजधानी प्रिटोरिया है। फिर आता है साओ टोम प्रिंसिपे की जो राजधानी है वह साओ टॉम है। घाना की राजधानी अक्रा है। लिथुआनिया की राजधानी विलनियस है। इक्वेटोरियल गिनी की राजधानी मलाबो है। वेनेजुएला की राजधानी कराकस है। साइप्रस की राजधानी निकोशिया है। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना है और इसके जो राजदूत हैं टी बी नागेंद्र प्रसाद है। लेबनान की राजधानी बेरूत है तथा इसके जो राजदूत है मोहम्मद नूर रहमान है। फिर आता है पनामा। पनामा की राजधानी पनामा सिटी है। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है। कतर की राजधानी दोहा है। युगांडा की राजधानी कंपाला है। केप वर्दे की राजधानी प्रिया है। केप वर्दे की राजधानी प्रिया है। स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। बहरीन की राजधानी मनामा है और बोत्सवाना की राजधानी गाबोरोन है। और ग्रीस की राजधानी एथेंस, जो इसके राजदूत रुद्रेंद्र टंडन है, और ईरान की राजधानी तेहरान है, जिसके राजदूत रुद्र कौरव श्रेष्ठ हैं। तो ये प्रमुख राज्य एवं ये प्रमुख देश एवं इनकी राजधानियों के बारे में जाना और इसमें जो प्रमुख है उनके राजदूत के बारे में भी जाना हुआ है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट आता है इसके अंतर्गत कि विश्व के प्रमुख कंपनियों के सीईओ के बारे में जानते हैं। अब आता है सबसे पहले एप्पल के सीईओ कौन है? टिम कुक है। माइक्रोसॉफ्ट के CEO Satya Nadella. In Serum Institute of India के सीईओ हैं अदार पूनावाला और Tata Sons and Tata Trust के सीईओ नटराजन चंद्रशेखरन या और सिद्धार्थ शर्मा है। मास्टर कार्ड के सीईओ माइकल माईबेक है। Master card Michael Miebach. Hindustan Unilever Limited के जो यूनिलीवर लिमिटेड के जो सीईओ हैं वह रोहित जावा हैं। संसद टीवी के जो सीईओ हैं उत्पल कुमार सिंह हैं। फिर आता है टीसीएस के सीईओ जो है वह कृति के कीर्तिवासन है। इन्फोसिस के सीईओ सलिल पारेख है। अल्फाबेट गूगल के सुंदर पिचाई है। अमेजन के जो सीईओ हैं वह एन डी जैसी हैं। फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं। फेसबुक के सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं। फिर आते हैं ट्विटर के सीईओ लिंडा याकरिनो हैं। इंस्टाग्राम के सीईओ केविन सिस्ट्रॉम हैं। व्हाट्सएप के सीईओ बिल कैथकार्ट हैं। फिर आता है मेटा इंडिया। मेटा इंडिया के सीईओ संध्या देवनाथन है। यूट्यूब के सीईओ नील मोहन है। फसाई के सीईओ गंजी कमला बी राव हैं। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के सीईओ रणधीर ठाकुर है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ़ इंडिया के सीईओ अदार पूनावाला है और ओपन एआई के सीईओ मीरा मूर्ति और स्पेस एक्स के सीईओ एलोन मस्क हैं। तो इन ये प्रमुख कंपनियों के सीईओ हैं जिनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट सोशल मीडिया कंपनी के निवासी स्थायी अधिकारी के बारे में। सोशल मीडिया के निवासी एवं स्थायी एवं शिकायत अधिकारी के बारे में। तो फेसबुक के जो आ, आ, जो शिकायत अधिकारी कौन है? स्फूर्ति प्रिया। फिर आता है ट्विटर के विनय प्रकाश, व्हाट्सएप के परेश बी लाल, टेलीग्राम के अभिमन्यु यादव और इंस्टाग्राम के स्फूर्ति प्रिया और कू या के राहुल सत्यकाम और लिंक्ड इन के लिंक्डइन के तान्या मामपली। अब आता है भारतीय एयरलाइंस और उनके प्रमुख के बारे में, जैसे एयर इंडिया। एयर इंडिया के जो सीईओ हैं वह कैम्पबेल विल्सन है और इसका मुख्यालय दिल्ली में है। इंडिगो के का मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। इसके सीईओ पीटर एल्बर्स हैं। स्पाइस जेट के सीईओ अजय सिंह हैं और इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। गो इन एयर का जो मुख्यालय है वह मुंबई महाराष्ट्र में है और इसके सीईओ कौशिक खोना है। विस्तारा एयरलाइंस के जो सीईओ हैं वह विनोद कन्नन है और इसका जो मुख्यालय है वह गुरुग्राम हरियाणा में है। जेट एयरवेज के सीईओ संजीव कपूर है और इसका जो मुख्यालय है वह मुंबई महाराष्ट्र में। एयर एशिया इंडिया के जो मुख्यालय जो सीईओ हैं वह एस रामादुरई हैं और इसके जो मुख्यालय है वह बेंगलुरु कर्नाटक में है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक कि 2020 और 23 में मुख्य गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर कौन रहे हैं। तो 2021 में सबसे पहले जानते हैं कि 2021 में कोविड 19 के कारण कोई इसका अध्यक्ष नहीं रहा और किसी कोई भी मुख्य अतिथि के तौर पर नहीं आया, जो कि बहत्तरवां था। 2022 में तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया, जिसमें भी कोई नहीं आया, लेकिन theme India at the rate seventy five इसकी थीम रही, जिसमें सर्वश्रेष्ठ झांकी का जो पुरस्कार था वह उत्तर प्रदेश की काशी विश्वनाथ कॉरिडोर झांकी को प्रदर्शित किया गया था, जिसको पहला पुरस्कार मिला था। और 2023 जिसे हाल ही में मतलब कि 2023 का जो पुरस्कार है मतलब ये चौहत्तरवा गणतंत्र दिवस मनाया गया था और इसके जो मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सिसी इसके आ, मतलब मुख्य अतिथि रहे थे और इसमें सर्वश्रेष्ठ झांकी मानस खंड पर आधारित उत्तराखंड की झांकी थी। तो ये 2023 का है। अब आता है इसरो के वर्ष के बारे में, जो कि 2022-23 के प्रमुख मिशन के बारे में अब जानते हैं। अब आता है इसरो का पहला मिशन, मतलब इसके 2022-23 के मिशन में गगनयान टी वी डी वन के बारे में। गगनयान टी वी डी वन जो कि 21 अक्टूबर 2023 को G S L V mark three के द्वारा इसमें प्रक्षेपण किया गया। फिर आता है आदित्य एल वन जो कि 2 सितंबर 2023 को 2 सितंबर 2023 को हुआ। P S L V C fifty seven इसका प्रक्षेपण यान था। D S S A R mission जो कि प्रक्षेपण तिथि 30 जुलाई 2023 था और इसमें P S L V C fifty six इसमें प्रक्षेपण यान था। अब आता है चंद्रयान थ्री जिसके जो प्रक्षेपण तिथि थी वह 14 जुलाई 2023 था और L V M three M four इसके प्रक्षेपण यान है। फिर आता है N B S zero one में जो कि 29 मई 2023 को हुआ और G S L V F twelve इसके प्रमुख प्रक्षेपण यान है। टेल टे, टेल ई ओ एस टू जो कि 22 अप्रैल 2023 की इसकी प्रक्षेपण तिथि और P S L V C fifty five इसका प्रक्षेपण यान है। वन वेब इंडिया टू में जो कि 26 मार्च 2023 को था, जिसमें L B M M three M three इसके प्रमुख रॉकेट है। फिर आता है यू एस सेवन जो कि 10 फरवरी 2023 को प्रक्षेपण तिथि रहा और S S L V D two इसके प्रक्षेपण यान रहे। फिर आता है हमारा ई ओ एस सिक्स जिसे 26 नवंबर 2022 को प्रक्षेपित किया गया, मतलब प्रक्षेपण तिथि थी और P S L V C fifty four के तहत। अब आता है इसरो के आगामी मिशन के बारे में जानते हैं कि इसरो का आगामी मिशन गगयान गगनयान थ्री है, जिसे 2024 में प्रक्षेपित किया जाएगा। यह भारत का पहला मानव युक्त अंतरिक्ष कार्यक्रम होगा। फिर आता है शुक्रयान फर्स्ट के बारे में, जो कि 2024 इसकी तिथि और शुक्र के वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए किया गया है। फिर आता है मंगलयान टू, जिसको मंगल ग्रह हेतु भारत का दूसरा इंटरप्लेनेटरी मिशन होगा, जिसे 2024 में प्रक्षेपित किया जाएगा। फिर आता है निसार, जिसका जो तिथि है वह 2024 है, जिसमें पृथ्वी की निगरानी हेतु नासा इसरो का यह संयुक्त मिशन है।
अब आता है, अब जानते हैं प्रोजेक्ट चीता के बारे में। प्रोजेक्ट चीता जो है, जिसको 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से आठ अफ्रीकी चीतों, जिसमें पाँच मादा और तीन नर को मध्य प्रदेश के कुनो राष्ट्रीय उद्यान में लाया गया, जिसमें एक मादा चीता सासा की मौत हो चुकी है। इसकी निगरानी हेतु सरकार ने एक नौ सदस्यीय कार्यबल को दो वर्ष की अवधि के लिए गठित किया और इस प्रोजेक्ट के तहत पाँच वर्षों में कुल पचास चीतों को भारत लाने की योजना है। अब जानते हैं भारत बाघ रिपोर्ट गणना 2022 के बारे में। इसको किसके द्वारा जारी किया गया था? इसको भारतीय वन्यजीव संस्थान के द्वारा 29 जुलाई 2023 को जारी किया गया था। भारत में बाघों की संख्या टोटल कितनी है? तीन हजार छह सौ बयासी है, छह सौ बयासी है। इससे पूर्व जारी रिपोर्टों में बाघों की संख्या तीन हजार एक सौ सड़सठ बताई गई थी और विश्व का पचहत्तर परसेंट बाघ केवल भारत में है। तो पचहत्तर प्रतिशत बाघ सिर्फ भारत में है, जो इसमें सर्वाधिक मध्य प्रदेश का स्थान है। 2018 से 2022 के बीच बाघों की संख्या में वृद्धि चौबीस दशमलव एक परसेंट की वृद्धि हुई है। तो कितनी परसेंट की वृद्धि हुई है? चौबीस दशमलव एक परसेंट की वृद्धि हुई है। फिर आता है कि जिम कार्बेट ने जिम कार्बेट रिजर्व उत्तराखंड में देश का सबसे ज्यादा भाग 260 है और बिहार में बाघों की संख्या 2018 में 31 और 2022 में चौवन हो गई है। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने रिपोर्ट के अनुसार भारत में बाघों की संख्या उनतालीस सौ पचास मतलब तीन हजार नौ सौ पच्चीस थी और जिसमें वार्षिक वृद्धि दर छह दशमलव एक प्रतिशत रही है। तो वर्तमान में भारत में बाघों की संख्या कितनी है? तीन हजार छह सौ बयासी। अब पढ़ते हैं भारत में 2021-22 में आए तूफान एवं चक्रवात के बारे में, जिसमें देखते हैं कि इसका जो नाम किसके द्वारा दिया गया, प्रभावित क्षेत्र के बारे में जानेंगे, इसकी उत्पत्ति किसके द्वारा हुई और इनका नामकरण किस देश के द्वारा किया गया। तो गुलाब जो तूफान आया था वह उड़ीसा आंध्र प्रदेश में आया था, जिसकी उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी में हुई थी और इसका नाम जो है वह पाकिस्तान को दिया गया था, पाकिस्तान के द्वारा नाम दिया गया था। फिर आता है आसानी, जिसकी जो प्रभावित क्षेत्र था वह आंध्र प्रदेश उड़ीसा था और यह बंगाल की खाड़ी में आया था और इसका नाम जो था वह श्रीलंका ने दिया था। फिर आता है सितरंग, जिसका जो नाम पश्चिम बंगाल थाईलैंड के द्वारा दिया गया था और यह पश्चिम बंगाल बांग्लादेश प्रभावित क्षेत्र था और यह बंगाल की खाड़ी में तूफान आया हुआ था। फिर आता है मैंडूस, जो कि तमिलनाडु आंध्र प्रदेश तट पर आया था। यह बंगाल की खाड़ी में इसकी उत्पत्ति हुई थी और यह यूएई के द्वारा इसका नामकरण किया गया था। फिर आता है गैब्रियल, जिसे कि ऑकलैंड न्यूजीलैंड में प्रभावित क्षेत्र था तथा प्रभावित क्षेत्र था। फिर इसके बाद आता है मोचा। मोचा जिसमें बंगाल उड़ीसा में आया हुआ था, मतलब प्रभावित क्षेत्र था और बंगाल की खाड़ी में इसकी उत्पत्ति हुई थी और इसका नाम जो था यमन के द्वारा दिया गया था। फिर आता है नेक्स्ट ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर आया था इल्सा। फिर आता है बिपरजॉय, जो कि महाराष्ट्र और गुजरात में प्रभावित क्षेत्र था और इसमें अरब सागर में इसका उत्पत्ति हुई थी और बांग्लादेश में इसका नामकरण किया। फिर आता है साओला, जो कि इसका दक्षिणी चीन में प्रभावित क्षेत्र था। फिर आता है डेनियल, जिसको प्रभावित क्षेत्र लीबिया था। फिर आता है हामून, जो कि बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हुआ था और ईरान के द्वारा नाम दिया गया था। अब आता है, अब हमारा नेक्स्ट आता है विश्व एवं भारत के तीन सुपर कंप्यूटर के बारे में। विश्व एवं भारत के तीन, विश्व के तीन सुपर कंप्यूटर के बारे में, जिसमें पहला सुपर कंप्यूटर जो था, जिसमें पहला सुपर कंप्यूटर जो कि विश्व में है, विश्व में है फ्रंटियर, जो कि अमेरिका का है। दूसरा आता है फुगाकू, जो कि जापान का है, और तीसरा आता है लूमी, फिनलैंड का है। तो फ़र्स्ट में कौन सा है विश्व में? फ्रंटियर, जो कि अमेरिका का, फुगाकू जापान और फिनलैंड फिनलैंड का लूमी है। लूमी सुपर कंप्यूटर है जो कि विश्व में तीन टॉप थ्री रैंक पे है। इसी तरीके से भारत में टॉप थ्री रैंक पर आते हैं परम सिद्धि, सी डैक पुणे के द्वारा पुणे में है। फिर आता है प्रत्यूष, जो कि आईआईटी पुणे के द्वारा विकसित किया गया, और मेहर, जो कि आईआईटी एम पुणे। तो मतलब ये आईआईटी एम पुणे के द्वारा दो है और एक सी डैक पुणे के द्वारा है, जिसमें पहला परम सिद्धि, प्रत्यूष, मेहर और विश्व में फ्रंटियर फुगाकू लूमी है। अब आता है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के बारे में। भारत एवं पर्यावरण एवं वन मंत्री भूपेंद्र यादव ने 13 जनवरी 2022 को भारत में वन स्थिति रिपोर्ट 2021 की सत्रहवीं रिपोर्ट जारी की। अब इसमें परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं कि देश में कुल वन एवं वृक्षावरण जो था वह आठ लाख नौ हजार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर था, जो कि चौंतीस, चौबीस दशमलव बासठ प्रतिशत क्षेत्र को कवर करता था। फिर आता है देश में कुल वनावरण सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत क्षेत्र को कवर करता है। फिर आता है देश में कुल वृक्षावरण जो है पंचानवे हजार सात सौ छियासी अड़तालीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि दो दशमलव इक्यानवे परसेंट क्षेत्र को कवर करता है। अब आती है कुल वृद्धि वृक्ष एवं वनावरण में, जिसमें दो हजार दो सौ इकसठ इसमें कुल वृद्धि है, जो कि वर्ग किलोमीटर में आती है। फिर आता है कि वनावरण में वृद्धि को देखें तो वनावरण में वृद्धि जो है वह 1540 वर्ग किलोमीटर है, जो कि 2019 की तुलना में 0.22 परसेंट ज़्यादा है। फिर आता है वृक्षावरण में वृद्धि 721 वर्ग किलोमीटर है, जो कि 21 किलोमीटर है, जो कि 2019 की तुलना में 0.616 परसेंट है। देश में कुल मैंग्रोव वन जो है वह चार हजार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर है, जिसकी वृद्धि 17 किलोमीटर वर्ग किलोमीटर हुई है। सर्वाधिक मैंग्रोव वाले राज्यों में आता है, सर्वाधिक मैंग्रोव वाले जो राज्य हैं उनमें आते हैं पश्चिम बंगाल, जिसमें बयालीस दशमलव तैंतीस परसेंट है। फिर आता है गुजरात तेईस दशमलव चौवन परसेंट और अंडमान निकोबार बारह दशमलव चौंतीस परसेंट आता है। सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र में आता है मध्य प्रदेश, फिर आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़ मत और सबसे कम वन क्षेत्र वाले में आते हैं हरियाणा, पंजाब और गोवा।
मतलब सर्वाधिक वन क्षेत्र में कौन कौन से आते हैं? सर्वाधिक में आते हैं पहले नंबर पर मध्य प्रदेश, फिर आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर आता है छत्तीसगढ़ और सबसे कम वन क्षेत्र वाले शीर्ष जिलों में आता है हरियाणा, पंजाब एवं गोवा। अब आता है हमारा कि वनावरण में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष राज्यों में आता है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा आता है और सर्वाधिक वनावरण में प्रतिशत वाला राज्य आता है मिजोरम। मिजोरम के बाद आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय आता है। देश में वनों में कुल कार्बन स्टॉक जो है वह सात हजार दो सौ चार मिलियन टन इसमें लगभग आता है। सात हजार सात हजार दो सौ चार मिलियन टन इसमें लगभग इसमें वनों का कुल कार्बन स्टॉक आता है। तो ये परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि भारत की वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के बारे में है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट कौन सा टॉपिक है? प्रमुख कृषिगत उत्पादन जो कि भारत एवं विश्व में प्रथम है। इसमें फसल, खाद्यान्न और विश्व में प्रथम और भारत में प्रथम देखते हैं, जिसमें चावल है जो कि विश्व में चीन प्रथम स्थान पर है, फिर आता है भारत में पश्चिम बंगाल है। गेहूँ एवं आलू में विश्व में चीन है और भारत में उत्तर प्रदेश है। फिर आता है मक्का। मक्का में विश्व में अमेरिका है, कर्नाटक मध्य कर्नाटक भारत में है। दलहन एवं दालों में भारत प्रथम स्थान रखता है, जिसमें मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है। फिर आता है मूंगफली, जिसमें विश्व में चीन पहले स्थान पर है, फिर उसके बाद आता है गुजरात। फिर आता है गन्ना, जो कि ब्राजील में प्रथम स्थान रखता है और भारत में उत्तर प्रदेश रखता है। फिर आता है जूट, जिसमें प्रथम स्थान भारत रखता है और इसमें पश्चिम बंगाल आता है भारत में। फिर आता है इसके बाद तंबाकू। तंबाकू जो कि विश्व में चीन में सर्वाधिक प्रथम स्थान रखता है और भारत में आंध्र प्रदेश होता है। फिर आता है प्राकृतिक रबड़, जिसका जो विश्व में थाईलैंड का प्रथम स्थान है। फिर उसके बाद जो भारत में केरल का है। कॉफी में ब्राजील का स्थान प्रमुख प्रथम है तथा भारत में कर्नाटक। सूरजमुखी विश्व में यूक्रेन और कर्नाटक भारत में। ज्वार जो है, ज्वार में अमेरिका का प्रथम स्थान विश्व में है तथा महाराष्ट्र का भारत में प्रथम स्थान है। कपास का उत्पादन जो है वह चीन में सर्वाधिक होता है और गुजरात में भारत में सर्वाधिक होता है। प्याज का जो उत्पादन है वह भी चीन में होता है तथा भारत में महाराष्ट्र में होता है। चाय का जो उत्पादन है वह चीन में होता है विश्व में और भारत में असम में होता है। और सोयाबीन का उत्पादन विश्व में अमेरिका में सर्वाधिक होता है और भारत में मध्य प्रदेश में होता है। फिर आता है कि दूध का उत्पादन विश्व में भारत में सर्वाधिक होता है और भारत में राजस्थान में ज़्यादा होता है। फिर आता है चीनी, जिसका उत्पादन विश्व में भारत में होता है और भारत में या महाराष्ट्र में सर्वाधिक होता है। फिर आता है मसालों के उत्पादन में। मसालों के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान भारत का, विश्व में प्रथम स्थान भारत का है और मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान होता है। और कुल तिलहन में भारत में प्रथम स्थान विश्व में है तथा भारत में विश्व प्रथम स्थान राजस्थान का होता है।
अब आते हैं हमारे प्रमुख खनिज उत्पादन एवं भारत एवं विश्व के संदर्भ में। जैसे कोयले में विश्व में प्रथम चीन है और भारत में प्रथम छत्तीसगढ़ है। फिर आता है हीरा, जो विश्व में प्रथम रूस और भारत में मध्य प्रदेश, तांबा में विश्व में चिली और भारत में मध्य प्रदेश, लोहा अयस्क में ऑस्ट्रेलिया विश्व में और उड़ीसा भारत में है। फिर आता है चांदी, जिसमें विश्व में मैक्सिको और भारत में राजस्थान। कच्चा तेल, जिसमें अमेरिका विश्व में प्रथम और राजस्थान भारत में प्रथम। प्राकृतिक गैस, जिसमें विश्व में रूस और भारत में असम आता है। फिर इसके बाद आता है आपका नेक्स्ट बाक्साइड। बाक्साइड में ऑस्ट्रेलिया प्रथम स्थान पर, फिर ऑस्ट्रेलिया प्रथम स्थान पर और उड़ीसा भारत में प्रथम स्थान पर आता है। फिर आता है मैग्नीज। मैग्नीज में विश्व में प्रथम स्थान पर दक्षिण अफ्रीका और भारत में मध्य प्रदेश, और सोना में चीन और भारत में कर्नाटक। फिर आता है अभ्रक में चीन प्रथम स्थान पर और इसमें आंध्र प्रदेश भारत में। यूरेनियम जिसमें विश्व में कजाकिस्तान, आंध्र प्रदेश भारत में। टंगस्टन जिसमें चीन और इसमें प्रथम स्थान आंध्र प्रदेश का है। कैडमियम में भी चीन का प्रथम स्थान है और भारत में आंध्र प्रदेश का आता है। यूरेनियम, टंगस्टन और कैडमियम में विश्व में प्रथम स्थान चीन रखते हैं और भारत में भी आंध्र प्रदेश रखता है, तो दोनों सेम है। निकिल में जो प्रथम स्थान है वह इंडोनेशिया का है और उड़ीसा का स्थान भारत में आता है। क्रोमाइट का जो स्थान है वह दक्षिण अफ्रीका का विश्व में प्रथम है और उड़ीसा का उड़ीसा का प्रथम स्थान भारत में आता है। फिर आता है हमारा टीन, जो कि टीन का उत्पादन जो है चीन में सर्वाधिक होता है, भारत में छत्तीसगढ़ में। फिर इसके बाद आता है सीसा, जिसमें चीन में सर्वाधिक उत्पादन होता है और भारत में राजस्थान में होता है। फिर आता है प्लेटिनम, जिसमें विश्व में दक्षिण अफ्रीका में सर्वाधिक स्थान आता है और भारत में उड़ीसा का स्थान आता है। यहाँ पर अब ये टॉपिक फिनिश होता है। अब हमारा नेक्स्ट आता है प्रमुख स्थलों, शहरों तथा अभियानों में परिवर्तित नाम के, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन हमेशा पूछते ही हैं। अब आता है हमारा पुराना नाम और परिवर्तित नाम के बारे में। पुराना नाम जैसे है आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र के बारे में, तो जिसका जो नाम अभी कर दिया गया है आरोग्य, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। पुराने संसद भवन का जो नाम है वह संविधान भवन कर दिया गया है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम जो है वह अस्मिता महिला लीग कर दिया गया है। और बांद्रा वर्सोवा सी लिंक का नाम वीर सावरकर सेतु कर दिया गया है। मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का नाम अटल सेतु कर दिया गया है। अहमदनगर जिले का नाम अहिल्याबाई होलकर नगर कर दिया गया है। शिवमोगा हवाई अड्डे का नाम कुवेंपु हवाई अड्डा जो कि प्रस्तावित है। फिर आता है औरंगाबाद शहर जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, जिसका नाम के छत्रपति संभाजी कर दिया गया है। फिर आता है उस्मानाबाद शहर महाराष्ट्र का नाम धाराशिव है। रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम रानीज गर्ल हॉकी टर्फ कर दिया गया है। फिर आता है चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम, चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम C D Deshmukh railway station प्रस्तावित है। राउरकेला हॉकी स्टेडियम का नाम बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम है। हैरिस पार्क जो कि सिडनी ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, इसका नाम लिटिल इंडिया कर दिया गया है। मोटे अनाज जिसे मिलेट्स सुपर फ़ूड कहा जाता है, इसका नाम परिवर्तित करके श्री अन्न कर दिया गया है। फिर आता है इस्लाम नगर गाँव मध्य प्रदेश, जिसका नाम जगदीशपुर कर दिया गया है। मुगल गार्डन दिल्ली का नाम अमृत उद्यान कर दिया गया है। फिर इसके बाद होलोंगी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का जो नाम है अरुणाचल प्रदेश के, उसे डॉनी पोलो एयरपोर्ट कर दिया गया है। चिपी हवाई अड्डे का नाम महाराष्ट्र कर दिया गया है। और बैरिस्टर नाथ पाई नाथ पाई हवाई अड्डा है। महाकाल कॉरिडोर उज्जैन का नाम श्री महाकाल लोक कर दिया गया है। दौलताबाद किला महाराष्ट्र का नाम देवगिरी किला कर दिया गया है। किबिथू सैन्य शिविर अरुणाचल प्रदेश का नाम general Bipin Rawat military garrison कर दिया गया है। बिपिन रावत मिलिट्री गैरिसन कर दिया गया है। इसी के साथ ही राजपथ दिल्ली का नाम जो है वह कर्तव्य पथ कर दिया गया है। चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड इंग्लैंड का नाम सुनील गावस्कर क्रिकेट ग्राउंड कर दिया है। Point five one four zero drones sector का नाम गन हिल कर दिया गया है। फिर आता है राष्ट्रीय रेल एवं परिवहन संस्थान का नाम गतिशील विश्वविद्यालय कर दिया गया है। फिर आता है कि हरिजन शब्द को डॉक्टर अंबेडकर दिल्ली सरकार द्वारा कहा गया है। मियाँ का बड़ा रेलवे स्टेशन राजस्थान में महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया है इसका नाम। केवड़िया रेलवे स्टेशन गुजरात का नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। बिहार मखाना का नाम मिथिला मखाना कर दिया गया है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का जो नाम है वह रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है। झांसी रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश का नाम वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। पाताल पानी रेलवे स्टेशन इंदौर का नाम टाट्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया है और हबीबगंज रेलवे स्टेशन मध्य प्रदेश का नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अब आता है लोकसभा या राज्यसभा टीवी का नाम जो है वह संसद टीवी कर दिया गया है। मिड डे मील योजना का नाम पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। सेना खेल संस्थान पुणे का नाम नीरज चोपड़ा स्टेडियम, नीरज चोपड़ा स्टेडियम रख दिया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। काकोरी कांड का नाम काकोरी ट्रेन एक्शन किया गया है। चेनारी नासरी सुरंग का नाम डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग कर दिया गया है। व्हीलर द्वीप का नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। हैवलॉक द्वीप या नील द्वीप का नाम स्वराज द्वीप या शहीद द्वीप कर दिया गया है। रॉस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस कर दिया गया है। तो ये प्रमुख शहरों के नाम रहे जिसमें ये परिवर्तित नाम है। अब आता है हमारा नेक्स्ट कोविड 19 वैक्सीन निर्माता कंपनी के बारे में। कोविड 19 वैक्सीन निर्माता कंपनी के बारे में, जिसमें पहला आता है कोवैक्सीन। कोवैक्सीन जो है भारत का बायोटेक और आईसीएमआर के द्वारा यह कोवैक्सीन निर्मित किया गया था। कोविशील्ड को सीरम इंस्टीट्यूट और आईसीएमआर के द्वारा विकसित किया गया था। कोवोवैक्स को कोवोवैक्स को serum institute of India Pune के द्वारा विकसित किया गया था। कोवोवैक्स को बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट लिमिटेड हैदराबाद द्वारा किया गया था। जायकोव डी को जायडस कैडिला अहमदाबाद के द्वारा विकसित किया गया था। इनकोवेस को भारत बायोटेक के द्वारा विकसित किया गया था। इनकोवैक्स को आईसीआर तथा एनआरसी के द्वारा विकसित किया गया था। फिर आता है रूस के स्पुतनिक फाइव को जमेलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा विकसित किया गया था। अमेरिका की मॉडर्ना वैक्सीन को मॉडर्ना के द्वारा विकसित किया गया था और अमेरिका का Johnson and Johnson Johnson pharmacy के द्वारा विकसित किया गया था और स्पुतनिक लाइट को जमेलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा विकसित किया गया था। तो यह कोविड नाइन्टीन वैक्सीन निर्माता कंपनी है। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक, प्रधानमंत्री को प्राप्त सर्वोच्च पुरस्कार जो कि 2016 से 2023 तक पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। इन पुरस्कारों के बारे में देखेंगे, जिसके अंतर्गत पहला आता है order of Abdul Aziz Al Saud पुरस्कार 2016 जो कि सऊदी अरब के द्वारा दिया गया। फिर आता है अमीर अमानुल्लाह खान पुरस्कार 2016 को अफगानिस्तान के द्वारा दिया गया। सियोल शांति पुरस्कार 2018 को दक्षिण कोरिया के द्वारा दिया गया। ग्रेट कॉलर पुरस्कार 2018 को फिलिस्तीन के द्वारा दिया गया। फिर आता है champion of the earth award 2018 को यूनाइटेड नेशन के द्वारा दिया गया। ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 को Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिया गया। The King Hamad order of the Renaissance 2019 को बहरीन के द्वारा दिया गया। फिर आता है ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड 2019 संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा दिया गया। सेंट एंड्रूज अपोस्टल अवार्ड 2019 को रूस के द्वारा दिया गया। फिलिप कोटलर अवार्ड 2019 को क्लोंग ऑफ मैन स्कूल मैनेजमेंट के द्वारा दिया गया। Rule of Nishan Izzuddin award 2019 को मालदीव के द्वारा दिया गया। फिर आता है लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड 2020 को अमेरिका के द्वारा दिया गया। नगदग पेलजी खोरखो अवार्ड 2021 भूटान के द्वारा दिया गया। फिर आता है एवाकल award by the Republic of Palau 2023 को पलाऊ गणराज्य के द्वारा दिया गया। Companion of the order of Fiji 2023 को फिजी के द्वारा दिया गया। फिर आता है Companion of the order Logohu 2023 को पापुआ न्यू गिनी के द्वारा दिया गया। ऑर्डर ऑफ द नाइल 2023 को मिस्र के द्वारा दिया गया। Grand Cross of the Legion of Honour 2023 को फ्रांस के द्वारा दिया गया। फिर Grand Cross of the Order of Honour 2023 Greece के द्वारा दिया गया। तो ये फ्रांस और ग्रीस के द्वारा Grand Cross of the Legion of Honour 2023 दिया गया। 2023 में कुल कितने पुरस्कार दिए गए? इसमें पाँच पुरस्कार हैं, जिसमें 2023 के दरमियान इस इनको प्रदान किए गए, जिसमें पलाऊ गणराज्य के द्वारा, फिजी द्वारा, पापुआ न्यू मिश न्यू गिनी, मिस्र, फ्रांस और ग्रीस के द्वारा ये 2023 में नरेंद्र प्रधानमंत्री जी को पुरस्कार, सर्वोच्च पुरस्कार प्रदान किए गए। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, डिक्शनरियों द्वारा चयनित, डिक्शनरियों द्वारा चयनित शब्द के बारे में कि वर्ड ऑफ द ईयर के बारे में, जिसमें ऑक्सफोर्ड के द्वारा 2021 में वैक्स को कहा गया था और 2022 में गोबलिन मोड और मरियम वेबस्टर के द्वारा डिक्शनरी के द्वारा वैक्सीन और वर्ल्ड ऑफ द ईयर 2021 का था, 2022 का गैस लाइटिंग। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के द्वारा 2021 का एनएफटी था, 2022 का होमर और जो अभी 2023 है उसका हेलुसिनेट। और कोलिंस डिक्शनरी के अनुसार प्रिजर्वेरेंस इसका 2021 का था, परमे क्राइसिस 2022 का और एआई 2023 का है। डिक्शनरी डॉट कॉम का एलिसिप 2021 का, 2022 का वुमेन है। तो अभी जो प्रेजेंट में 2023 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के द्वारा घोषित कर दिया गया है year of world of the year hallucinate, और जो कॉलिंस डिक्शनरी के अनुसार एआई इसका वर्ड घोषित किया गया है। अब आता है हमारा नेक्स्ट योजना अभियान मिशन एवं संबंधित राज्य एवं मंत्रालय के बारे में। अब देखते हैं सबसे पहले योजना और राज्य मंत्रालय के बारे में, जिसके अंतर्गत पहली योजना आती है हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान, जो कि उत्तर प्रदेश की सरकार की योजना है। फिर आता है सेफ सिटी परियोजना, उत्तर प्रदेश सरकार की है। खाद्य सुरक्षा अभियान मेघालय की, जामरानी परियोजना बाँध परियोजना उत्तराखंड, नई चेतना 2.0 ग्रामीण विकास मंत्रालय, अबुआ आवास योजना झारखंड की, डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति यो, असर योजना कर्नाटक सरकार की। फिर आती है नमो सेतकरी महासम्मान, नमो सेतकरी महासम्मान निधि योजना महाराष्ट्र की है। फिर लेक लकड़ी प्यारी बेटी योजना महाराष्ट्र की है। मुख्यमंत्री लोक सेवा आरोग्य योजना असम सरकार की, मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक योजना छत्तीसगढ़ की, I help कार्यक्रम झारखंड सरकार की, सबल योजना हिमाचल प्रदेश की, और मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना उत्तर प्रदेश की, मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना उड़ीसा की है।
फिर आता है गृह आधार योजना जो कि गोवा की है। फिर उसके बाद आती है मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना उड़ीसा की, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना तेलंगाना की, मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना अरुणाचल प्रदेश की, मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना मध्य प्रदेश, मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर अभियान असम, बाल श्रमिक विद्या योजना उत्तर प्रदेश, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना केंद्र सरकार की है। फिर आती है पीएम विश्वकर्मा योजना केंद्रीय मंत्रिमंडल की है। फिर इसके बाद आती है मेरी माटी मेरा देश अभियान जो है, मेरी माटी मेरा देश अभियान भारत सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है। मुँह जंगल जामी योजना उड़ीसा सरकार की है। आमा पोखरी योजना उड़ीसा सरकार की है। फिर आता है गृह लक्ष्मी योजना तेलंगाना सरकार, मुख्यमंत्री सौर मिशन मेघालय सरकार, अन्नपूर्णा पैक खाद्य पैकेट योजना राजस्थान सरकार, अबुआ आवास योजना झारखंड की, नाश्ता योजना तमिलनाडु की। और फिर आती है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना जो कि मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। सशक्त महिला ऋण योजना हिमाचल सरकार की, गहज कोथा अभियान असम सरकार का, अमृत भारत स्टेशन योजना दक्षिणी रेलवे की, अन्य भाग्य योजना कर्नाटक सरकार की, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना मध्य प्रदेश सरकार की, गृह ज्योति योजना कर्नाटक सरकार की, पॉलिटेक्निक चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार का और नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना उत्तर प्रदेश सरकार की है। और अन्य योजनाओं के बारे में देखें, और भी योजना है जिसमें आती है नमो सेतकरी महासम्मान योजना महाराष्ट्र सरकार की, समर्थ अभियान मंत्री गिरिराज की, पोषण भी पढ़ाई भी अभियान महिला विकास मंत्रालय की, हर घर ध्यान अभियान संस्कृति मंत्रालय की है। फिर आता है स्टार्ट कार्यक्रम इसरो का, स्वागत पहल गुजरात सरकार की, गीता कार्मिकुला बीमा योजना तेलंगाना सरकार की। फिर आता है पचहत्तर पच्चीस पहल जो है वह केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की पहल है। मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना उत्तराखंड सरकार की, शासन अपाल्या दारी पहल जो है वह महाराष्ट्र सरकार की, एक पंचायत एक खेल मैदान योजना केरल सरकार की, संगठन से समृद्धि अभियान ग्रामीण विकास मंत्रालय का, ए हेल्प कार्यक्रम उत्तराखंड सरकार का है, संजीवनी परियोजना हिमाचल प्रदेश की है। फिर आता है स्कूल चलो अभियान जो कि उत्तर प्रदेश का है, मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना छत्तीसगढ़ सरकार की है। फिर आती है लाडली बहना योजना 2.0 मध्य प्रदेश सरकार की, दीदी सुरक्षा कवच योजना पश्चिम बंगाल की, जहां बंधन बहार ट्रस्ट अभियान बंधन बैंक का, फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना तमिलनाडु सरकार की, अरुणोदय 2.0 योजना या बाजरा मिशन असम सरकार का आता है। सेवा आपके द्वार 2.0 अरुणाचल प्रदेश की, अमृत भारत स्टेशन योजना रेल मंत्रालय की, डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान राष्ट्रीय महिला आयोग का है। One district one sport one सब स्पोर्ट योजना उत्तर प्रदेश की, आसरा पेंशन योजना या कांटी बेलुगु योजना तेलंगाना सरकार की, हर घर गंगाजल योजना बिहार सरकार की, छाता अभियान या आमलन अभियान उड़ीसा सरकार का है। फिर आता है इसके बाद सुशासन पुरस्कार योजना या चिराग योजना हरियाणा सरकार की। मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना जो है वह गोवा सरकार की है। मुख्यमंत्री सुरक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा सरकार की। एंटी डस्ट अभियान दिल्ली सरकार का है और स्वच्छता ही सेवा अभियान छत्तीसगढ़ सरकार का। मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना मध्य प्रदेश सरकार की। Mahatma Gandhi rural industrial park योजना छत्तीसगढ़ सरकार की है। फुटबॉल फॉर ऑल पहल जो है वह उड़ीसा सरकार की है। मिशन लाइफ केवड़िया गुजरात से पीएम मोदी द्वारा पीएम मोदी द्वारा शुरू की गई है। सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना नागालैंड सरकार की। धन वर्षा योजना या बीमा रत्न योजना एल की है। वंदे भारतम पहल महाराष्ट्र सरकार की। मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना नागालैंड सरकार की है। यहाँ पर ये प्रमुख योजनाएँ हैं जो कि सरकार के द्वारा यह संबंधित राज्य एवं मंत्रालय है। अब आता है हमारा नेक्स्ट त्योहार उत्सव एवं मेला महोत्सव जो कि 2022-23 में रहे हैं, इनके बारे में जानते हैं। जिसमें पहला आता है नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जो कि फरीदाबाद हरियाणा में हुआ। फिर आता है एंथुरियम महोत्सव 2023 मिजोरम में, हार्नबिल उत्सव 2023 नागालैंड में, गाय यात्रा उत्सव 2023 नेपाल में, बंगस बेली फेस्टिवल 2023 जम्मू कश्मीर में, नुआखाई त्योहार 2023 बिहान मेला या कौंध जनजाति द्वारा उड़ीसा में। फिर आता है नदी उत्सव 2023 दिल्ली में, फिर लाइट हाउस उत्सव 2023 चिखल कालो उत्सव ये गोवा में। फिर आता है आदि फेरुक्कु उत्सव 2023 तमिलनाडु में, चाचिन चराई महोत्सव 2023 अरुणाचल प्रदेश में, लेह हम हेमिस तेरसेचू महोत्सव 2023 लेह लद्दाख में, बिहू कुल उत्सव 2023 अरुणाचल प्रदेश में, पहला जनजातीय खेल महोत्सव 2023 भुवनेश्वर उड़ीसा में, बितस्था महोत्सव 2023 या लेवेंडर महोत्सव 2023 जम्मू कश्मीर में, मोन मोन लम चैनमो महोत्सव 2023 लेह लद्दाख में है। फिर आता है माता खीर भवानी मेला 2023 जो है वह जम्मू कश्मीर में, बाजरा महोत्सव जो है वह देहरादून उत्तराखंड में है, थावे महोत्सव 2023 गोपालगंज बिहार में है और सियांग उनिंग महोत्सव 2023 अरुणाचल प्रदेश में है। फिर आता है भुमचू महोत्सव 2023 सिक्किम में, दिव्य कला मेला 2023 गंगा पुष्करेलु उत्सव वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, माधोपुर मेला माधोपुर मेला 2023 गुजरात में, कटी बिहू पर्व 2023 या रोंगाली या बोहाग बिहू 2023 असम में मनाया गया। फिर आता है मतुआ धर्म मेला, मतुआ धर्म मेला या गंगा सागर मेला ये पश्चिम बंगाल का है। फिर आता है जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल 2023 और आदि महोत्सव 2022 को नई दिल्ली में मनाया गया। विज्ञान साहित्य महोत्सव 2023, दिव्य कला मेला 2022 भोपाल में। फिर इसके बाद आता है फोर्थ राष्ट्रीय युवा सांसद महोत्सव 2023 नई दिल्ली में, माघ मेला 2023 बैसाखी झींगा मेला पंजाब में, नगान नगाई त्योहार 2023, योसांग उत्सव 2023 मणिपुर में। फिर आता है पर्पल उत्सव 2023 साओ जोआमो उत्सव गोवा में। फिर आता है उसके बाद अट, अट्टकल कुल पोंगल 2023 ओणम पर्व, त्रिशूर पूरब उत्सव यह केरल में मनाया गया। फिर आता है चौदहवा राष्ट्रीय राष्ट्रीय महोत्सव 2023 बीकानेर राजस्थान में। काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 मुंबई में। खजुराहो नृत्य महोत्सव 2023 मध्य प्रदेश में। फिर इसके बाद आता है अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2023 महाराष्ट्र में। छत्तीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला 2023 फरीदाबाद हरियाणा में। फिर इसके बाद आता है नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 ऋषिकेश उत्तराखंड में मनाया गया। ऑरेंज फेस्टिवल 2023 को कोहिमा नागालैंड में। फिर आता है माघ या भोगाली बिहू 2023 अंबुबाची मेला बैखो त्योहार असम में। भारत रंग महोत्सव 2023 महाराष्ट्र में। फिर इसके बाद आता है छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 उगादी उत्तर उत्सव कर्नाटक में। चेरचेरा महोत्सव 2023 छत्तीसगढ़ में। तोरंग्या उत्सव 2023 या परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में। अवतार महोत्सव अवतार महोत्सव 2023 को राजस्थान में। तामुल सर्प 2022 को सिक्किम में तथा बथुकम्बा फल, फूल महोत्सव जो है वह तेलंगाना में मनाया गया। तो ये प्रमुख है उत्सव, मेला एवं त्योहार हैं जिसे 2022-23 में मनाए गए। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक के अंतर्गत देखते हैं 2023 में 2023 के अंतर्गत कुछ भौगोलिक संकेतक के नाम। इसमें पहले नंबर पर आता है किश्तवाड़ ज़िले की केसर, जिसे 2023 में यह जम्मू कश्मीर राज्य को जीआई टैग प्रदान किया गया। फिर आता है ये 2023 के ही सभी सीक्वेंस वाइज पढ़ेंगे कि 2023 में किस किस को दिया गया। सी बर्कथॉन फल लद्दाख, बेरीनाग चाय उत्तराखंड, याक चुर, चुरपी, खामती चावल, तांगसा वस्त्र अरुणाचल प्रदेश का रहा। केंद्रपाड़ा की रसबली मिठाई उड़ीसा की, काजू जो है वह गोवा को गोवा को काजू के लिए दिया है। चोकुआ चावल मतलब चोकुआ जो चावल है उसके लिए असम को जीआई टैग दिया गया। रायगढ़ा सोल कोरापुट काला जीरा चावल उड़ीसा के लिए। फिर आता है सलेम सागो तमिलनाडु के लिए, जलेसर धातु शिल्प उत्तर प्रदेश को, बेबिनका 2023 जीआई टैग गोवा को मिला है। फिर आता है उस्ता कला शिल्प बीकानेर राजस्थान को, मनकुराड आम जो है वह गोवा का फ़ेमस है जिसके लिए जीआई टैग मिला हुआ है। अब आता है कोप्तागिरी धातु शिल्प उदयपुर को, यह राजस्थान को 2023 के लिए मिला हुआ है। फिर आता है बंदेज कला जो कि जोधपुर की फ़ेमस है, इसे राजस्थान।
को मिला हुआ है। मैटी कला तमिलनाडु, मैटी कला तमिलनाडु। फिर आता है चदेरी नामकट्टी तमिलनाडु, चेदी बूटा साड़ी तमिलनाडु, अमरोहा ढोलक उत्तर प्रदेश, अमरोहा ढोलक जो है उसका जीआई टैग जो है वह उत्तर प्रदेश को मिला है। फिर बागपत होम फर्निशिंग उत्तर प्रदेश को, बाराबंकी हथकरघा उत्पाद को उत्तर प्रदेश को जीआई टैग मिला। फिर आता है कालपी हस्म निर्मित कागज उत्तर प्रदेश को मिला हुआ है। फिर इसके बाद आता है महोबा गोरा पत्थर हस्तशिल्प उत्तर प्रदेश को, मैनपुरी का तारकसी उत्तर प्रदेश को, औथर पान का पत्ता तमिलनाडु को, कारी इसाद आम उत्तर कर्नाटक को, अराकू बेली काली या काली मिर्च आंध्र प्रदेश को। फिर आता है मन मनामदुरई मृदभांड कम्बन अंगूर तमिलनाडु को। फिर इसके बाद आता है गोंड पेंटिंग मुरैना गजक मध्य प्रदेश को, रीवा के सुंदरजा आम और सरबती गेहूँ को मध्य प्रदेश को, लकड़ी की नक्काशी कला लद्दाख को। फिर आता है इसके बाद नागरी दुबराज चावल को छत्तीसगढ़ को, मरचा चावल पश्चिम चंपारण बिहार को, बसोहली पेंटिंग जम्मू कश्मीर को। फिर आता है बनारसी पान या लंगड़ा आम, बनारसी पान लंगड़ा आम जो है इसमें उत्तर प्रदेश को, हाथरस हींग, हाथरस हींग नगीना लकड़ी शिल्प उत्तर प्रदेश को, रामनगर भंटा या सफ़ेद गोल बैगन जो है वह उत्तर प्रदेश को। उसके बाद आता है आदम चीनी चावल बखीरा ब्रासवेयर 2023 उत्तर प्रदेश को और कांगड़ा चाय यूरोपियन यूनियन द्वारा 2023 को हिमाचल प्रदेश को दिया गया। अब जानते हैं 2022 के कुछ है, जिसमें मिथिला मखाना जो है उसे 2022 में बिहार को जीआई टैग दिया गया, गमोछा या गमछा के लिए असम को, तंदूर लाल चने को तेलंगाना को और रक्त से कारपो खुबानी लद्दाख को इसका नाम को जीआई टैग दिया गया। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, पढ़ते हैं चर्चित निधन एवं व्यक्तित्व के बारे में। चर्चित निधन एवं व्यक्तित्व के बारे में पढ़ें, जिसमें आते हैं पहले नंबर पर राजकुमार कोहली। राजकुमार कोहली जो कि फिल्म निर्माता निर्देशक रहे। फातिमा बीवी पहली महिला जज जो कि सुप्रीम कोर्ट की नहीं, जिसका निधन जो रहा वह तेईस नवंबर को हो गया। फिर आता है इसके बाद एस वेंकटरमण जो कि एस वेंकटरमण कौन थे, पूर्व आरबीआई के गवर्नर। फिर आता है इसके बाद इसके बाद आती हैं आपकी गीता मेहता जो कि लेखिका एवं फिल्म निर्माता रहे। अजीत निनान जो कि कार्टूनिस्ट रहे। अरुण कुमार सिन्हा जो कि एसपीजी के निर्देशक रहे पीएम सुरक्षा में। फिर आता है इसके बाद जयंत महापात्रा जो कि अंग्रेज कवि थे, उनका निधन हो गया 27 अगस्त को। सीमा देव मराठी अभिनेत्री, सी आर राव प्रसिद्ध सांख्यिकीविद थे। फिर आता है इसके बाद ओमान चांडी, जो कि 18 जुलाई को निधन हुआ, केरल के पूर्व मुख्यमंत्री। और फिर आते हैं रविंद्र महाजनी, जो कि मराठी अभिनेता, नंबूदरी, जो कि प्रसिद्ध चित्रकार एवं मूर्तिकार रहे। फिर आते हैं इसके बाद गीतांजलि अय्यर, जिसका निधन एक।